हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान फ्लाइट बुकिंग को लेकर अपडेट दी गई है एयर इंडिया की तरफ से। एयर इंडिया की तरफ से काफ़ी लंबे समय तक के लिए फ्लाइट की बुकिंग ओपन कर दी गई है, उसके बारे में मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले सऊदी अरब की एक और अहम अपडेट है, ज़रूरी अपडेट है। सऊदी अरब में कोरोना के केस को लेकर अगर बात करें दोस्तों, तो सऊदी अरब में पिछले 24 घंटे में कोरोना के नए केस जो रिकॉर्ड किए गए हैं, जो दर्ज किए गए हैं, वो मात्र उनतालीस हैं। यानी कोरोना का आंकड़ा बहुत ही कम हो गया है, 50 से नीचे का आंकड़ा आ गया है। पिछले काफ़ी समय से इसमें सुधार हो रहा है, तो अब 50 से नीचे का आंकड़ा आ गया है कोरोना को लेकर। और अगर एक्टिव केस की बात करें दोस्तों, तो एक्टिव केस जो है सऊदी अरब में वो बाईस सौ छियानबे हैं कोरोना के, और नए केस जो रिकॉर्ड किए गए हैं वो मात्र उनतालीस हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान फ्लाइट को लेकर। तो इंडिया से सऊदी अरब के लिए अभी वही लोग डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब से लगवाकर इंडिया में छुट्टी पर आए हुए हैं। बाकी लोग अभी वाया होकर ट्रेवल कर रहे हैं। इस बीच एयर इंडिया की तरफ से दोस्तों फ्लाइट बुकिंग को लेकर अपडेट दी गई है, जानकारी दी गई है। एयर इंडिया अभी तक क्या करती थी कि फ्लाइट की बुकिंग कुछ तारीख के लिए ओपन करती थी, जैसे इस तारीख के लिए ऑपरेट होगी, इस महीने के लिए ऑपरेट होगी। लेकिन अब एयर इंडिया ने अपनी फ्लाइट की बुकिंग काफ़ी लंबे समय तक के लिए ओपन कर दी है, इंडिया से सऊदी अरब के लिए भी और सऊदी अरब से इंडिया के लिए भी। तो जो फ्लाइटें ऑपरेट होंगी एयर इंडिया की, वो जद्दा के लिए, रियाद के लिए, दम्माम के लिए, इसके अलावा जद्दा से फ़्लाइटें ऑपरेट होंगी, रियाद से इंडिया के लिए फ़्लाइट ऑपरेट होगी, दम्माम से इंडिया के लिए फ़्लाइट ऑपरेट होगी। तो ये जो फ़्लाइटें ऑपरेट होंगी इसकी बुकिंग ओपन की गई है 31 अक्टूबर 2021 से 26 मार्च 2022 तक, यानी काफ़ी लंबे समय तक के लिए एयर इंडिया ने अपनी बुकिंग को ओपन कर दी है। तो अब आप निसंकोच टिकट बुक कर सकते हैं। वो लोग जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर इंडिया में छुट्टी पर आ रहे हैं या आ चुके हैं, इसके अलावा आने वाले कुछ दिनों के बाद जब उन लोगों को परमिशन मिलेगी जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा चुके हैं, तो उनको भी आने वाले कुछ दिनों में परमिशन मिलने की पूरी संभावना है, पूरी उम्मीद है। तो एयर इंडिया ने अपनी फ्लाइट की बुकिंग लंबे समय के लिए ओपन कर दी है। 31 अक्टूबर से 26 मार्च के दरमियान पूरी बुकिंग ओपन कर दी गई है। अब ये नहीं है कि 26 अक्टूबर को फ्लाइट ऑपरेट होगी या सिर्फ इतने तारीख को ऑपरेट होगी, इस सितंबर में ऑपरेट होगी फ्लाइट। तो अब लंबे समय के लिए फ्लाइट की बुकिंग ओपन कर दी गई है एयर इंडिया की तरफ से। बाकी जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं, क्योंकि अभी कई सारे लोग रुकना नहीं चाहते हैं, वेट नहीं करना चाहते हैं, बहुत सारे लोगों को इमरजेंसी है, किसी भी तरह से जाना चाहते हैं सऊदी अरब में, अपने जॉब पे, अपने काम पे लौटना चाहते हैं, तो जो भी लोग वाया होकर ट्रेवल कर रहे हैं, वाया दुबई होकर या वाया बहरीन होकर, वाया ओमान होकर, तो वो लोग भी आसानी के साथ में ट्रेवल कर रहे हैं। उनके लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है कि वो अपना वैक्सीन का रजिस्ट्रेशन सऊदी अरब के मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के eserviceportal पर जरूर कर देंगे और, और रजिस्ट्रेशन करने के बाद उनका वैक्सीन अप्रूव्ड हो जाएगा, वैक्सीन सर्टिफिकेट अप्रूव्ड हो जाएगा।
उसके बाद वो आराम के साथ में सऊदी अरब ट्रेवल करेंगे वाया दुबई होकर या वाया बहरीन होकर या वाया ओमान होकर। और जब उनकी फ़्लाइट दुबई से सऊदी अरब के लिए रहेगी, चाहे फ़्लाइट से वो जा रहे हो, चाहे वो बाय बस जा रहे हो, यानी बाय रोड जा रहे हो, तो उनको बहत्तर घंटे पहले muqeemportal पर भी रजिस्ट्रेशन करना है वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स पे, यानी जो छुट्टी वाले हैं वो वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स पे रजिस्ट्रेशन करेंगे और जो नए वीज़ा वाले हैं वो वैक्सीनेटेड विजिटर पर रजिस्ट्रेशन अपना करेंगे बहत्तर घंटे पहले सऊदी एंट्री से। तो ये चीज़ें आप करेंगे। और आजकल जो एक आप नया शब्द सुन रहे हैं कुदूम पे रजिस्ट्रेशन, तो कुदूम दोस्तों कोई अलग चीज़ नहीं है, कोई नई चीज़ नहीं है, ये muqeemportal ही है। तो ये आप कंफ्यूज मत होइएगा कि कुदूम कोई अलग चीज़ है जिस पर रजिस्ट्रेशन करना है और मुकीम कोई अलग चीज़ है जिस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है, दोनों एक ही चीज़ है। तो ये दोस्तों कुछ जानकारी थी आपके लिए। बहरहाल उन लोगों को कब परमिशन मिलेगी जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं, उनके बारे में जैसे ही कोई अपडेट आएगी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि बहुत ही जल्द उनको भी परमिशन मिल सकती है। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।